सुनाओ brightcom group, आप देखिए नौ रुपए पैंतालीस पैसे पर क्लोजिंग हुई है एंड यहाँ पर पांच परसेंट की गिरावट हुई थी उस दिन। और आप देखेंगे आज के दिन वीकली अपडेट जो निकल कर आया वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब तक का मोस्ट इंपॉर्टेंट वीकली अपडेट आप कह सकते हैं, यही सबसे स्ट्रॉन्ग अपडेट आपके सामने आया, हमारे सामने आया। तो बिजनेस अपडेट में जो बताया गया है, डीजी डे बार्सिलोना में जो हो रहा है अट्ठाईस से तीस अक्टूबर को, उसमें पार्टिसिपेशन करना जा रहे हैं brightcom group एंड यहाँ पर रीऑर्गेनाइजेशन एफर्ट्स डाल रहे हैं, जो कि आप बताया गया था हम लोग को कि मिटिगेट करना है अपने बिजनेस को इजराइल से लंदन की तरफ। तो वो चीज यहाँ पर जो है ना पुरानी बात निकल कर आई है, ये बिजनेस अपडेट है। Market update and APAC focus जो कि काफी इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। एशिया पैसिफिक जो बताया जा रहा है कि in come in the coming years online advertising revenue जो है एपीएसी के अंदर आपका पहुंच जाएगा 175 बिलियन डॉलर का, जो कि एक काफी बड़ी रकम हो जाती है। एंड अभी अगर आप देखेंगे गूगल के ऊपर यूएस के अंदर लॉ सूट काफी ज्यादा जारी हुए हैं, जिसकी वजह से पॉसिबल है कि यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट जो थर्ड पार्टी एडवर्टाइजमेंट कंपनी उनको ज्यादा बेनिफिट मिले, जो कि हम देख रहे हैं गूगल प्ले पर यहाँ पर जो है ना मोनोपोली जिस तरीके से बरसा रखी थी गूगल ने, उस पर जो है अटैक किया गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो गूगल यहाँ पर कर रहा था उसके काम को देखते हुए यूएस के अंदर लॉ सूट यहाँ पर लाया गया एंड यहाँ पर आपके सामने जो है वो बेनिफिट्स बाकियों को देखने को मिलेंगे। और ये एक एक्सपेक्टेड था पहले से, लेकिन हाँ जो कि रियलिटी में होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि गूगल दुनिया की यहाँ पर देखें टॉप कंपनियों में आता है, तो इतना आसान नहीं होता है कि उसके ऊपर इतना जल्दी आप जो है एक्शन ले लें, लेकिन वो एक्शन लिया जा रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कंप्लायंस अपडेट जो कि हम लोग को चाहिए था, यही तो कह रहे थे कि शेयर होल्डिंग पैटर्न आपका जो है, सॉरी वीकली अपडेट जो है वो कम से कम जो इंपॉर्टेंट चीजें उससे भरा होना चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न का अपडेट, अपलोड स्टेटस बता रहे हैं कि मंडे और ट्यूसडे के बीच में आपको जो है वो दिख जाना चाहिए, या तो मंडे को आ जाए या ट्यूसडे की शाम को आ जाए। हमारे सामने शेयर होल्डिंग पैटर्न होगा जून का, जून एंड सितंबर का। रेवोकेशन रिक्वेस्ट फाइलिंग, अब ये बता रहे हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न जिस तरीके से हमारे सामने आएगा उसका एक दिन बाद यहाँ पर जो है हमारे सामने revocation of suspension application filed कर देंगे। ये एक अच्छी बात है, मतलब इधर शेयर होल्डिंग पैटर्न आया, इधर रेवोकेशन रिक्वेस्ट फाइलिंग हो गई आपका नेक्स्ट डे। तो ये चीज कंपनी का बहुत अच्छा लगा, ये दो अपडेट बहुत ही अच्छे लगे जो कि नीड थी, नीड थी। एंड अभी तक जो हमारे सामने हुआ सेट का यहाँ पर जो मामला है वो खिंच गया बहुत ज्यादा। हम तो दस पंद्रह दिन एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये तो दिसंबर चार दिसंबर को चला गया, तो ये काफी लंबी दूरी यहाँ पर जो है ना बना दी, बट उसके बीच में कुछ खास चाहिए था वो हमारे सामने आ चुका है। AGM F Y twenty three, अब AGM F Y twenty three बता रहे हैं कि नेक्स्ट टेन डेज के अंदर अंदर ये अपडेट कर देंगे कि AGM कब शेड्यूल्ड है, किस डेट पर है। तो ये अभी देखना होगा next ten days, next ten days का मतलब है ऑलमोस्ट यहाँ पर हमारे सामने तेईस या चौबीस अक्टूबर को ये AGM की डेट आनी चाहिए। ऑब्लिगेशन विद दी एनएसई, जो कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि एफएस कंटिन्यू यहाँ पर जो है कर रहे हैं, कोशिश डाल रहे हैं, तो वो हो जाना चाहिए। तो ठीक है, हो जाना चाहिए, लेकिन जो अपडेट अभी आया है शेयर होल्डिंग पैटर्न, हमें देखना ये है कि मंडे ट्यूसडे में शेयर होल्डिंग पैटर्न आ रहा है या नहीं आ रहा है, जो यहाँ पर बात करी जा रही है नहीं। कंपनी के पास मौका नहीं है ये कहने के लिए कि हम काम कर रहे हैं, बहुत पीछे चल रहे हैं, ये कहिए, ठीक है ना, काम कर रहे हैं ऐसे होगा ही नहीं, कुछ कहने से कुछ होगा ही नहीं, बहुत पीछे चल रहे हैं ये कहिए, क्योंकि सबके ना Q2 के नंबर्स आ रहे हैं और हमारे अभी तक ना Q4 के नंबर नहीं आए, फिर उसके बाद Q1, फिर उसके बाद Q2, कहाँ रह गए, कौन सी सदी में रह गए, तो समझ रहे हैं ना। तो वो उसके लिए चाहिए टाइम मशीन, जो आपके पास है नहीं, तो जाहिर सी बात है आपको हार्ड वर्क करना होगा। अब देखिए हुआ क्या ऐसा कि दस रुपए के ऊपर हम निकल नहीं पाए, निकले पर टिक नहीं पाए। ऐसा क्या हो गया? ऐसा हो इसलिए गया, बहुत सारे लोगों का मानना है कि मार्केट की वजह से, क्योंकि मार्केट में इतना अंधाधुंध सेलिंग चल रही थी और हमारे पास अब ट्रिगर नहीं थे दस रुपए के ऊपर चलने के लिए, जितने ट्रिगर थे वो सब खत्म हो गए थे। ठीक है, ये बात भी ठीक है, ये बात भी ठीक है कि दस रुपए से ऊपर निकलने के लिए सेट का ट्रिगर चाहिए था, जो कि अपन बात कर रहे थे कि सेट का अगर आ गया तो दस से सीधा बारह की तरफ, लेकिन वो सेट का जो डिले हो गया ना, उसके बाद कोई अपने सामने ट्रिगर तो था ही नहीं, तो दस के ऊपर ना टिक पाना बड़ा मुश्किल था मार्केट का सिनेरियो की वजह से। ठीक है, ये भी है। बट एक और रीजन है, वो मार्केट का सिनेरियो साइड में करते हैं। ये जो है ना आपका मिडिल पॉइंट, ये आसान नहीं है दस रुपए के ऊपर वाला। बात ये है, हम नौ रुपए पैंतालीस पैसे पे उधर ही मिडिल पॉइंट है, हम एक दिन ही सिर्फ ऊपर रहे उसके बाद गिरे। तो अपडेट हमारे सामने है, ठीक है, क्या ये हम जो मिडिल पॉइंट है वो बचा पा रहे हैं? अगर ये मंडे को क्लोजिंग दे जाए हाई साइड पांच परसेंट ऊपर, तो इससे बढ़िया कुछ नहीं होगा। ये क्लियर है brightcom group के अंदर, यहां तो क्लियर है। दस रुपए से ऊपर चलेंगे या नहीं चलेंगे ये डिसाइड करेगा मंडे का दिन, मंडे मोस्ट इंपॉर्टेंट डे है। अब यहां पर ना सेलिंग का कोई रीजन तो समझ में नहीं आता है, ठीक है, लेकिन देखते हैं मार्केट भी थोड़ा सा थम गया है, तो अब देखते हैं कि मंडे को होना क्या है। बट बेचने वाला बहुत खड़ा हो जाता है brightcom group के अंदर, तो ये भी एक बड़ी बात। तो अभी देखना है होना क्या है, नहीं क्या यहाँ पर नहीं रहता है, बट कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेरा ये मानना है कि अगर इन, इन लोगों ने शेयर होल्डिंग पैटर्न को ये लाते हैं, टाइमली लाते हैं, उसके बाद यहाँ पर जो है ना डेट आ जाती है एंड कंप्लायंस को जो है जो फिलिंग करनी है रिवोकेशन की, वो अगर फाइल भी कर देते हैं तो इससे जो है वो अपना आगे काम बन जाए। यानी कि अगर हम नेक्स्ट मंडे को यहाँ पर ओपन होंगे तो वो तेजी के साथ ही ओपन होने चाहिए। तो मुझे इस मंडे को देखना है, क्या देखते हैं हम, हमें क्या देखने को मिलता है, देखते हैं सेलिंग के लिए उतर रहे हैं इस नोटिफिकेशन के बाद भी या नहीं, देखना होगा। बट सिंपल सी बात है, कुछ तो आएंगे बेचने के लिए, वो तो कोई दूर रहता नहीं। एंड लास्ट तो देखिए बात सिर्फ इतनी सी है कि ये सब तो चल रहा है, इमेज बॉस इमेज कैसे सुधारोगे ये बताओ। मेरा ये कहना था कि आपको एक इंटरव्यू देना चाहिए, ठीक है, जिसका बहुत इम्पोर्टेंट रहेगा। आप आओ सी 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 एन बी सी 18 पर आते थे मेरे ख्याल से, या ईटी नाउ पर ये आए हैं, एक दो बार आए हैं। आप आओ और उस पर आकर बात करिए, सीधी सी बात है, बात से काम बन जाएगा। ऐसा कोई भी चीज है नहीं जो बात से काम नहीं बनती है। अभी हाल फिलहाल में देखिए जो स्टॉक में जो प्राइसिंग हमें देखने को मिल रही है, ये एक खोखला प्राइसिंग है, कुछ बचा नहीं है इस प्राइसिंग के अंदर, फैक्ट है, ठीक है। एक नजरिया साफ करके देखेंगे तो समझ में आता है। पता प्रॉब्लम क्या हो गई है कि चलो ठीक है, इस स्टॉक के अंदर जो था सो था ही। मैं ऑलरेडी आपको बहुत लंबे टाइम से कहा हूं कि इस स्टॉक की जगह दूसरे स्टॉक्स भी देखिए ताकि आपका लॉस कवर हो। बट क्या होता है ना, नहीं एक स्टॉक मैंने पकड़ के रखा है बस, brightcom ग्रुप मेरी जान मेरी शान मेरी आन, ये चीज यहां पर करके रखी। तो यही ना आज की डेट में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम वाली, और ये फनक ना ये पहले ही समझ में आ जाती चीज है कि अगर कुछ ऐसा हुआ तो ये चीज ऐसे देखने को मिलेगी, फिर निवेशक बहुत ज्यादा डर जाएगा। तो वो आज की डेट में ना निवेशक के साथ वही हो रहा है जिसके वो अपोजिट चल रहा था। अगर उस वक्त ये बहुत सारे लोग ये समझ भी गए होंगे कि नहीं, brightcom ग्रुप की कहानी एक लंबी कहानी है, उसके अंदर बहुत सिनेरियो डेवलप होंगे, अभी तो उसके अंदर कुछ होना नहीं है, अभी मुझे किसी और स्टॉक्स पर ध्यान देना चाहिए। अगर किसी ने वो समझा तो आज वो brightcom ग्रुप के जो पेन है उससे बहुत दूर होगा। वो अपना पेन रिलीफ की दवाई खा चुका बहुत पहले, बात ये है। तो ये चीज है। अब वो मैनेजमेंट जो है वो बहुत ही गदर है, उसके जैसी मैनेजमेंट तो शायद किसी माइक्रोसॉफ्ट में भी ना बैठी हो, उससे बड़ा यहाँ पर ना साइलेंट पर्सन कौन होगा। मतलब शायद मेरे ख्याल से जो एक ना मेडिटेशन करते हैं वो भी थोड़ा सा अपने बैठे बैठे बिना बोले ही कुछ बोल देते हैं, लेकिन इनका जो मैनेजमेंट का जो जो एक कह सकते हैं सुरेश कुमार रेड्डी, वो इतने बड़ा एकदम ना चुप रहने वाले पर्सन है, साइलेंट, जितना कोई भी नहीं है। इवन इंडिया के अंदर बिगेस्ट बिगेस्ट अगर कोई बहुत ही शांत एंटरप्रेन्योर भी है तो वो भी इतना शांत नहीं हो। इमेज कैसे बनाओगे ये बताओ बस, अपनी इमेज कैसे सुधारोगे? इंटरव्यू तो देना पड़ेगा, तैयारी कर लीजिए, AGM तो होगी सो होगी, बट आपको इंटरव्यू तो देना ही होगा किसी भी हाल में। इंग्लिश बिजनेस चैनल पर आओ, इंटरव्यू दीजिए, इससे बेहतर कुछ भी नहीं होगा। जो भी सवाल है वो है ही, वो तो आपसे पूछे जाएंगे क्या हुआ कैसा हुआ, खा थोड़ी जाएगा कोई, ये एंकर तो थोड़ी खा जाएगा या कुछ हो जाएगा, ऐसा थोड़ी कुछ होने वाला है। लेकिन कम से कम रियलिटी बयां करोगे तो, तो कुछ होगा। एंड सबसे बड़ी बात है जो मैं ऑलरेडी कहता था, मिस्टेक मानो और आगे बढ़ो। मिस्टेक मान गए तो सब कुछ है यहाँ पर जो ना आपके हाथ में लगता हुआ दिखेगा। नहीं मानते हैं आज की डेट में फिर से तो वही बात है, ईगोइस्टिक बात आ जाती है। तो बस यहाँ पर कहानी अटकी हुई है। आपको इमेज तो बनानी पड़ेगी, चाहे आप शेयर होल्डिंग पैटर्न रिलीज कर दीजिए, चाहे आप क्यू फोर रिलीज कर दीजिए, उसके बावजूद भी इमेज की बात आ जाती है। इमेज जो बिगड़ी है पूरी तरीके से, उसको सुधारने की कितनी कोशिश में करते हैं आप, ये इंपॉर्टेंट। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा, मुझे समझ में आया है। अपडेट बहुत अच्छा है, अब तक का बेस्ट अपडेट है। जो मैं आपसे कह रहा था टर्नओवर टर्नओवर देख के थक गए, ये चाहिए था, वो वैसे ही अपडेट यहाँ पर आया है। अब मार्केट इसको कैसे लेता है, सेलिंग करने वाले क्या इसको समझते हैं या नहीं? नहीं समझेंगे तो मंडे को यहाँ पर ना, नेक्स्ट मंडे को वो धोखा खा सकते हैं, सिंपल सी बात है। अगर ये शेयर होल्डिंग पैटर्न आ गया तो, तो ये तो क्लियर है। सो लेट्स सी, देखते हैं मंडे को क्या रहता है। बट इमेज, इमेज तो सुधारनी पड़ेगी इन लोग को, उम्मीद है ये करें ऐसा काम। तो एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, खुद की स्टडी करेगा उससे बेहतर कुछ भी नहीं, खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए वीडियो देखेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।